Welcome back to the channel. तो आज जो मैं टॉपिक लेके आया हूँ वो बहुत ही ख़ास है। पिछले कुछ दिनों से हम सारे यूट्यूब वाले जो हम लोग वीडियोस अपलोड करते हैं उस पर ये महसूस कर रहे हैं कि हमारी वीडियोस पे व्यूज़ कम आ रहे हैं। जैसे आपने ये पहले फ़ोटोज़ देखी, इनमें आपने देखा था कि हमारे व्यूज़ बढ़िया थे, हमारे चैनल पे व्यूज़ अच्छे आ रहे थे और वो रैंकिंग भी अच्छी दिखा रहा था। लेकिन अब ये जो नई फ़ोटोज़ हैं इन पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे व्यूज़ भी कम हो चुके हैं और रैंकिंग भी डाउन हो चुकी है वीडियोज़ की। तो इसका कारण क्या है? पहले तो मेरे को भी इसके बारे में समझ में नहीं आया कि ये कारण क्या है क्या नहीं, क्यों हमारी वीडियोस एकदम से चलनी बंद हो गई, क्यों हमारी व्यू वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। तो जब मैंने इसके बारे में सर्च किया आराम से तो मेरे को ये पता चला कि इसका कारण यूट्यूब खुद है। वो कैसे, वो बताता हूँ मैं आपको आगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने सारे व्यूअर्स को रिक्वेस्ट करूँगा कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें, सो that कि जब भी हम नई नई वीडियो डालते हैं तो उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे आपको। सो फाइनली अब मैं बताता हूँ जो हमारे व्यूज़ कम हो रहे हैं उसका कारण क्या है और जिन लोगों का चैनल मोनेटाइज हो चुका है उनकी अर्निंग क्यों कम हो रही है। तो जैसे हम सबको पता ही है, यूट्यूब एक algorithm पे काम करता है, एक सॉफ्टवेयर पे काम करता है, आप सिंपल ईजी लैंग्वेज में समझ सकते हैं। तो वो अपना algorithm को टाइम टू टाइम अपडेट करता है। जैसे साल के तीन सौ पैंसठ दिन में से वो लगभग हर दो या तीन दिन में, मीन्स लगभग साल के डेढ़ सौ दिन या उससे ज़्यादा दिन वो अपने सिस्टम को अपडेट करता है, सो that कोई भी हैकर उस सिस्टम को अब हैक ना करके कोई उसका मिसयूज़ ना कर सके। जैसे कोई भी हैकर ये कर सकता है, वो खुद का चैनल बना के अपने चैनल पे ज़्यादा व्यूज़ लेके आ सकता है या कोई भी और मिस प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। तो इसलिए यूट्यूब को अपने algorithm को हर हर रोज़ या आप ये कह लो दो दिन में या तीन दिन में अपडेट करना पड़ता है। तो उसके कारण ये जो हमारी व्यूज़ कम हुए हैं, ये मेन कारण उसका यही है कि जो algorithm अपडेट हो रहा है उसके कारण व्यूज़ कम है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि हमें ये पता अब चल रहा है कि हाँ आज जब हमारे व्यूज़ कम हुए हैं कि यूट्यूब का algorithm अपडेट हो रहा है, लेकिन ये हर रोज़ और दो दिन में तीन दिन में चलता ही रहता है। इस बार थोड़ी सी सिस्टम में प्रॉब्लम ज़्यादा आई है, that's why इस बार हम लोगों को पता चल रहा है कि व्यूज़ के कम होने के कारण कि ये हमारा प्रॉब्लम दे रहा है algorithm और हमारे व्यूज़ कम हो रहे हैं और जिन लोगों का चैनल मोनेटाइज्ड है उनकी अर्निंग भी कम हो रही है। तो अब आते हैं उस सॉल्यूशन पे कि अब इस व्यूज़ के प्रॉब्लम कब सॉल्व होगी। चलो ये तो सिस्टम अपडेट है, सिस्टम अपडेट हो जाएगा तो algorithm प्रॉपर काम करने लग जाएगा। तो हम खुद से क्या कर सकते हैं? एक तो सबसे पहला सोल्यूशन क्या है कि हम वीडियोस जो अपनी अपलोड करते हैं तो वीडियोस को ज़्यादा अपलोड करें। अगर आप मंथ में पाँच छः वीडियोस डालते हैं तो उसको बढ़ा के दस बारह वीडियोस करते हो। अगर आप वीकली दो तीन वीडियोस डालते हैं तो उसको ज़्यादा चार पाँच दिन, हाँ, चार पाँच वीडियोस डाल दो। अगर आप डेली वीडियो अपलोड करते हैं तो दिन में एक से ज़्यादा वीडियो अपलोड कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन क्या है कि हमारे जैसे जो यूट्यूब यूज़ करते हैं, यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हैं, उनका 99% उनकी कम्युनिटी टैब ओपन होगी। तो आप कम्युनिटी टैब में भी अपना पोस्ट डाल सकते हैं, जैसे कोई भी इमेज पोल या कोई टेक्स्ट पोल, जिससे आप अपने जो आपके व्यूअर्स हैं, जो आपके सब्सक्राइबर्स हैं, आप उनके साथ अटैच रहें। अगर वो आपके साथ अटैच रहेंगे तो वो आपके चैनल को डेली सर्च करेंगे और डेली जो वीडियोज़ आप डालते हो उनको आप क्लिक करेंगे और उन पर व्यूज़ आएंगे। सो, सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात क्या है, अपने चैनल पे अपने व्यूअर्स को जुड़े रखने के लिए उनसे बातें करें आप। वो कम्युनिटी टैब के थ्रू भी हो सकती है, वीडियोस के थ्रू भी हो सकती है और ज़्यादा वीडियोस अपलोड करने से भी हो सकती है। तो फाइनली यही सोल्यूशन है। और उसके बाद यूट्यूब जब अपडेट हो जाएगा तो उसके बाद तो ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जानी है। लेकिन ये रूटीन की बात है, ये कभी व्यूज़ कम हो सकते हैं, कभी व्यूज़ ज़्यादा हो सकते हैं। तो कम्युनिटी टैब को यूज़ करते हुए आप अपने कम्युनिटी टैब से अपने व्यूअर्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा उनसे बातें करें, सो that कि आपकी जो आप वीडियोज़ अपलोड करते हो उस पर वो व्यूज़ डालें और उनको देखते रहें। तो यहाँ पे वीडियो हमारी ख़त्म होती है और मैं अपने सभी व्यूअर्स को एक बार फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें, सो that जब भी हम कोई नई वीडियो डालें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे।